हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है Johargs में। इस वीडियो में जो है हम लोग शुरू करने जा रहे हैं jpsc का सबसे ज़्यादा नंबर देने वाला विषय जो है khortha. जो हमारा सिलेबस है उसको कोशिश करेंगे कि पूर्ण रूपेण आपका कवर हो जाए। तो सबसे ये ऐसे दूसरा टॉपिक है, इसके पहले भी एक टॉपिक है, उससे पहले जो है हम लोग इसको जान जाते हैं, उसके बाद जो है हम लोग पहला टॉपिक्स को पढ़ेंगे। सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे कि khortha भाषा जो है उसकी क्या विशेषता है। टॉपिक्स ही यही है कि khortha भाषा की विशेषता। तो इसका क्या विशेषता है हम लोग पढ़ते हैं। khortha जो है, khortha सदानी भाषा गोछेक सबसे सकत, सुसंतर और सैतल भाषा है। कहने का मतलब जो है khortha जो है सदानी भाषा का, भाषा समूह का जो है सबसे अच्छा और सुंदर और सैतल यानी कि मतलब सजाया हुआ भाषा में से एक है। जे झारखंड 31,000 वर्ग मील जैसन ढांगा और ओसार क्षेत्र क्षेत्र पसरल है। कहने का मतलब है कि khortha भाषा जो है झारखंड के 31,000 वर्ग मील में इतने बड़े क्षेत्र में जो है ये फैला हुआ है। मैंने झारखंड के 24 जिला के मध्य 16 जिला 1.25 करोड़ ले बेसी लोग लोकप्रिय भाषा है के khortha. मतलब इसके मतलब है कि झारखंड के 24 जिले के मध्य में जो है ये बीच में 16 जिला का जो है और 1.5 करोड़ लोगों से भी ज़्यादा लोगों की जो है सबसे लोकप्रिय भाषा है khortha. khortha अपन ढंग ढांचा जैसे शब्द, पद, वाक्य अपन तरीका से हव है। यानी कि khortha का जो है अपना एक अलग ढंग है जिसमें शब्द का, पद का और वाक्य बनाने का जो है अलग-अलग तरीका है। khortha आपन भाषिक विशेषता है जे हेठे रकम देखल जाय पारे। यानी कि khortha का जो है भाषागत जो है उसका अपना जो है अलग विशेषता है जिसको हम लोग नीचे देखेंगे। सबसे पहले है सड़क यानी कि ध्वनि विशेषता। तो इसमें जो है खोरठाएं अंग, मूर्धन्य न, तालव्य स, मूर्धन्य स, छ, त्र, ज्ञ, री, री, छोड़ छोड़ के देवनागरिक सभे ध्वनि चिन्ह यानी कि आखर के प्रयोग करल जाए है। यानी khortha में जो है इन अक्षरों को छोड़कर जो है बाकी सभी देवनागरी के जो है सभी अक्षरों का जो है प्रयोग किया जाता है। तालव्य स मूर्धन्य स के बदल दंत स के प्रयोग है वह है। यानी कि khortha में जो है तालव्य स और मूर्धन्य स का प्रयोग नहीं होता है और इसके स्थान पर जो है दंत स का प्रयोग होता है। और मूर्धन्य स का जो है उसरान यानी कि उच्चारण जो है ख रकम में है वो है, यानी कि मूर्धन्य स ख के जैसा उच्चारण होता है। जैसे धनुष जो हम लोग लिखते हैं उसको khortha में धनुक कहा जाता है, पुरुष को पुरुख। इसके बाद है खोरठाएं संयोगी साड़ा यानी संयुक्त अक्षर नाय पावल जा है। यानी khortha में जो है संयुक्त अक्षर का जो है बहुत अभाव है, कहीं कहीं लिखा हुआ मिल सकता है लेकिन संयुक्त अक्षर नहीं प्रयोग होता है। सही खातिर संस्कृत, हिंदी आदि ऐसन शब्द उसरान या उखरान हेठे देल रकम होवो है। इसमें जो है संयुक्त अक्षर नहीं पाया जाता है, इसलिए जो है संस्कृत भाषा और हिंदी के जो है जो शब्द हैं उसको अलग अलग रूप में लिखा जाता है और पढ़ा जाता है, जो नीचे दिया गया है। जैसे परीक्षा, इसको जो है khortha में परीक्षा कहा जाता है। दक्षिण, दक्षिण कहा जाता है। पवित्र, पवित्र। क्षेत्र, क्षेत्र। ज्ञान, ज्ञान। ऋषि, ऋषि। इसमें देखिए कुछ शब्द जो है बदल गए हैं, जैसे अक्षा है, परीक्षा का जो है ख में परिवर्तन हो गया है। तो यही चीज़ कह रहा है कि इसमें जो है संयुक्त अक्षर जो है उसका प्रयोग जो है बहुत कम होता है। इसके बाद है संताली भाषा रकम य के उखरान जो है, यानी कि य जो है उसको किस तरह से लिखा जाए प्रयोग होता है, कोराई, डेराई, आय रकम में है वह है। यानी कि संथाली भाषा में जो य का जो लिखा जाता है उसका प्रयोग जो है khortha में भी होता है, वो इस तरह से होता है, कोराई, डेराई, आय, इस तरह से। इसके बाद है सामान्य वर्तमान काले मूल क्रिया आर सहायक क्रिया मांझे विशिष्ट ध्वनि अ पावल जा है। यानी कि सामान्य वर्तमान काल का मूल क्रिया और सहायक क्रिया के बीच में जो है अध्वनि को मिलता है, जाकर उखरान दुओ क्रिया के मांझे यानी कि उन दोनों के बीच में हाइफन दे के लिखा जाता है। जे रकम चले हैं, देखिए यहाँ पर हाइफन दिया हुआ है, करे हैं, सुते हैं, आरो आरो, यानी कि और भी बहुत सारा इस तरह का शब्द हो सकता है। इसके बाद है मध्य स्वारगम। इसमें जो है शब्देक मांझे ई साड़ा के हरसे स्वर रूप अपना ही उसरे हैं। जैसे चल, चल को जो है चैल, कर को कर, डर को डर, घर को घर, दाल को दाइल। तो इस तरह से जो इसके मध्य में जो है ई जो है पाया जाता है। <clears throat> फिर है संयोगी स्वर साड़ा खोरठा नाय पावल जाए। सही खातिर हिंदी संस्कृत आदि वैसन शब्द उसरान उखरान हेठे रकम हुआ। ये तो बता ही दिए कि इसमें जो है संयुक्त जो है शब्द का प्रयोग नहीं होता है, इसीलिए जो है हिंदी और संस्कृत के जो है शब्दों का प्रयोग जो है किस तरह से होता है। जैसे औरत, इसमें जो है औरत khortha में कहा जाता है। फौज, फौज, दौड़, दौड़, ऐसा, ऐसा, कैसा, और khortha में जदी ज के रूप में होगा। याद, इसमें जो है ई याद होगा। यार और या, देखिए यहाँ पर जो है य आ रहा है और इधर जो है ई आर होगा। थोड़ा सा पढ़ते समय जो है इन सब चीज़ों को ध्यान में देना है। शब्द मांझे और शेषे ई रकम, यानी कि शब्द के बीच में और उसके अंत में जो है कैसे होता है। जैसे सी आर, तो सी आर प्यार, पी आर दिया, दी आ, पिया, पी आ। तो इस तरह से जो है शब्दों के बीच में भी होता है और शब्दों के लास्ट में भी होता है। इसके बाद है शब्दगत विशेषता, यानी कि शब्दों का जो है क्या-क्या विशेषता है। अनुकरणात्मक शब्द, प्रकृति पावल भिनो भिनो साड़ा के नकल से बनल शब्द गजागज है और जग जगा है, यानी कि अनुकरणीय, यानी कि प्रकृति से जो शब्द पाया गया है वो भी जो है वहाँ से नकल किया गया। नकल मतलब उसका अनुसरण किया गया है और ये बहुत सारा है, जैसे सरसर, फरफर, टरटर, पटपट, खटखट, ये सब जो है प्रकृति से लिया गया है।
अनुकरणात्मक शब्द क्रिया रूपे प्रयोग। ये जो अनुकरणात्मक शब्द जो है इसका क्रिया के रूप में प्रयोग होता है। ऐसने शब्द ईक प्रत्यय जोड़ के क्रियावाची शब्द बनो है। यानी कि ऐसे शब्दों में जो है ईक प्रत्यय को जोड़कर जो है क्रियावाची शब्द बनता है। जैसे परपरा, ये जो है इसमें ईक लगेगा तो परपरायक, इसका अर्थ होता है रौदे सूखे। खदखदा, इसमें जो है ईक प्रत्यय जुड़ेंगे तो खदखदाए, जैसे पानी जो है डब के, यानी कि पानी जो उबलता है उसी को कहा जा रहा है। इसके बाद है विशेषण रूपे प्रयोग। इसका प्रयोग जो है विशेषण के रूप में भी होता है। इसमें ईल प्रत्यय जोड़ के विशेषण शब्द बनो है। जैसे पटपटा, तो ईल लगेंगे तो इसमें पटपटाइल। डबडबा, इसमें ईल लगाएंगे तो डबडबाइल। इसके बाद है क्रिया विशेषण रूप प्रयोग। क्रिया विशेषण में जब है तब क्या प्रयोग करेंगे, आय प्रत्यय जोड़ के क्रिया विशेषण बनो है। जैसे लड़बड़ाई के गिरले, हड़बड़ाई के उठले, फरफराई के मरले। तो ये जो है क्रिया विशेषण में जो है आई शब्द लगा के बनाया जाता है। संज्ञावाची विशेषण रूपे प्रयोग, इसमें जो है अनुकरणात्मक शब्द ई प्रत्यय जोड़ के बनो है। जैसे करकरी, करकरी मुर्गी, यानी कि अंडा देनिहार मुर्गी, जो ज़्यादा अंडा देती है लगातार, उसको जो है करकरी मुर्गी कहा जाता है। इसके बाद है गरगरी, गरगरी लोग, यानी कि जो जोर से बोलनिहार लोग, यानी कि जो जोर जोर से बोलते हैं उनको जो है गरगरी कहा जाता है। इसके बाद है अनार्य भाषा शब्द समानता। जो अनार्य भाषा जो है उससे भी जो है इसका समानता है। कैसे, खोरठा ढेर ऐसन शब्द पावल जा है जे ओहे अर्थे मुंडा, उरांव आदि भाषा हूँ पावल जा है। मतलब खोरठा में सब बहुत सारा शब्द है जो मुंडा में, उरांव में आदि भाषा में भी जो है पाया जाता है। मकिन लेकिन जो है कहे बड़ी कठिन है कि ऐसन शब्द खोरठा हके न अनार्य भाषा कर। यानी कि ऐसा बहुत सारा शब्द है जो मुंडाओं में भी पाया जाता है, उरांव भाषा में भी पाया जाता है, लेकिन ये कहना बहुत ही कठिन हो जाता है कि ये शब्द जो है अनार्य भाषा का है या खोरठा भाषा का है।
जैसे यानी कि जे रकम संज्ञा शब्द गिदर, इसको छौआ भी बोला जाता है, गिदर भी बोला जाता है। टील्हा बाकी, ढीढ़ा पेट, लादा बड़का पेट, चेंगना चूजा, लेरू बाछा, डूभा टोका मुंह को कहा जाता है, खील परती जमीन, लुगा कपड़ा। यानी कि इसको ये जो है खोरठा का ही है या अनार्य भाषा का है, ये कहना बहुत ही मुश्किल है, क्योंकि खोरठा में भी जो है इस तरह का प्रयोग होता है। क्रियावाची शब्द उसरेक यानी कि उच्चारण, अखरेक यानी कि लिखना, हुलकेक यानी कि देखना, मलकेक यानी कि चमकना, पिदकेक यानी कि उछलना, कमरेक यानी कि काटना, ठीक ना। तो ये शब्द भी इसमें मिलते हैं। फिर है विशेषणवाची शब्द सांवला यानी कि भूरा, डोड़गा, ठूठा, चरका, ये शब्द भी जो है पाए जाते हैं। इसके बाद जो है आर्य भाषा से जो है शब्द से भिन्न अर्थ शब्द, यानी कि आर्य भाषा के वैसे शब्द जिसका अर्थ जो है अलग रूप में है। खोरठा ढेर ऐसा शब्द पावल जा है जे उसराने और उखराने संस्कृत शब्द से मेल राख है, मकिन एकर अर्थ बेजाय फर्क भय जा है। यानी कि खोरठा में ऐसा बहुत सारा शब्द है जो संस्कृत से मेल तो रखता है, लेकिन जो उसका अर्थ जो है वो अलग हो सकता है। जैसे साधक, तंत्र करवैया, तपस्या करवैया, साधना, तंत्र करे, तपस्या करे, पूजा, काटे या पूजन। इसके बाद है संज्ञा शब्द से क्रिया बनवे, यानी कि संज्ञा से जो है क्रिया किस तरह से बनाया जाता है। संज्ञा शब्द से क्रिया बनवावे ढांगा लेतार देख खोरठाएं जे रकम अंग्रेजी भाषाएं पावल जाए। जिस तरह अंग्रेजी में मिलता है उस तरह खोरठा में भी होता है। जैसे डहर, डहरावे, एड़ी, एड़ियावे, पैना, पैनावे। तो जैसे ये सब जो है इंग्लिश में भी ऐसा मिलता है, वही जो है खोरठा में भी पाया जाता है, इस संज्ञा से क्रिया बनाने के समय में।
इसके बाद है विशेषण शब्द से क्रिया बनावे। अंग्रेजी भाषा रकम खोरठा विशेषणवाची शब्द से क्रियावाची शब्द बनावे ढंग ढंग लतार है। यानी कि अंग्रेजी भाषा की तरह जो है खोरठा में भी जो है विशेषण बनाने का जो है किस तरह से बनता है, जैसे चरक से चरकावेक, रंग से रंगावेक, कारी से करियावेक। इसके बाद है संज्ञा शब्द तीन रूप। संज्ञा के जो तीन रूप होते हैं अंग्रेजी में, उस तरह खोरठा में भी है। कैसे? जैसे पेट, पेटा, पेटवा, भात, भाता, भतुआ, सोनार, सोनारा, सोनारुआ, ठीक ना। तो इस तरह से जो है क्रिया के तीन रूप जो है खोरठा में भी मिलता है। इसके बाद हम लोग देखते हैं भाषिक और साहित्यिक, साहित्यिक विशेषता कौन कौन सी है खोरठा भाषा के। बेसी विद्वान एकरा आर्य भाषा मानहत, यानी कि ज़्यादातर विद्वान जो है इसे आर्य भाषा मानते हैं। इसके बाद सबले बोड़ आबादी कर मांझे संपर्क भाषा रूपे प्रयोग, यानी कि सबसे बड़े आबादी में जो है इसे जो है एक संपर्क भाषा के रूप में देखा जाता है। खास करके संथाल, उरांव, मुंडा आरो आरो जनजाति सदान गुला से यह भाषा के संपर्क भाषा बनवल हत। यानी कि खास करके जो है संथाल, उरांव, मुंडा और भी बहुत सारे जनजाति हैं जो सदान लोग हैं, उनके बीच में जो है ये एक संपर्क भाषा के रूप में है। कोनो एगो जात नाय बिचकुन गोटे समाजक संपत्ति, यानी कि ये किसी जाति विशेष का नहीं है, ये संपूर्ण समाज का है। एकर लोक साहित्य सरल, पुरल और तेलियाइल है। इसका जो लोक साहित्य है बहुत ही सरल है, जिसको आसानी से समझा जा सकता है और पूर्ण रूपेण है। तेलियाइल मतलब बहुत ही ज़्यादा घन घनत्व के मात्रा में ये पाया जाता है। झारखंडी संस्कृति के दर्शन। विकास समान शिष्ट साहित्य, यानी कि इसमें शिष्ट साहित्य भी जो है विकास के साथ साथ प्रयोग हुआ है। रामगढ़ राजा परिवार एक शिष्ट साहित्य विकास कर शुरुआत, यानी कि रामगढ़ राजा के परिवार से जो है शिष्ट साहित्य का शुरुआत हुआ इसमें।
तो इस तरह जो है हम लोग देखें khortha भाषा के प्रमुख विशेषताएं, और इससे जो है संबंधित प्रश्न जो है JPSC mains में आ सकता है। और ये जो है एक नया शुरुआत किया गया है, ये आपको किस प्रकार लगा ये ज़रूर बताइएगा, जिससे कि जो है इसके और अन्य टॉपिक्स को भी लगातार कवर किया जा सके। धन्यवाद।